ये नाश्ता बनाना तो थोड़ा ज़्यादा बनाना, नहीं तो पक्का कम पड़ जाएगा। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी चटपटा कुरकुरा एकदम अलग तरीके का नाश्ता जो आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए फिर देर किस बात की, बनाते हैं। तो इस चटपटे से नाश्ते को बनाने के लिए एक ग्राइंडिंग जार में डाला हमने एक छोटी कटोरी ताज़ी हरी मटर। इसी के साथ साथ डालेंगे काफ़ी सारा ताज़ा हरा धनिया। तो इसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, धनिया थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा। यहाँ पर ये लगभग आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने अच्छे से छील करके ऐसे कट करके डाला है। तीन चार हरी मिर्च को भी हम ऐसे रफली चॉप करके डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची थोड़ी सी कम डालिएगा। साथ ही साथ हम पाँच से छः लहसुन की कलियां डाल देंगे। एक छोटा चम्मच मैंने जीरा डाला है और बस हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। तो पहले हमने इसे सूखा ग्राइंड किया, फिर इसमें हमने दो तीन चम्मच पानी डाल करके इसका बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है इसे, इस बात का ध्यान रखिएगा। कम से कम पानी का इस्तेमाल करते हुए पीसना है। इसे रख देंगे साइड में। एक परात में हमने लिया है लगभग डेढ़ कटोरी के जितना गेहूं का आटा। जी हाँ दोस्तों, ये नाश्ता गेहूं के आटे से बनेगा। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को ग्रेट करके लिया है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने पेस्ट तैयार किया था हरे मटर और हरे धनिया का। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे। एक छोटी चम्मच अजवाइन डाली हमने, लगभग दो चुटकी के जितनी हींग डालेंगे। एक चम्मच नमक या फिर नमक आप स्वाद के अनुसार डालें। यहाँ पर ये एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ धनिया है और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है हमने। और ये है प्रोसेस चीज़, तो इसे भी हम इस तरह से ग्रेट करके डालेंगे। इससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। लगभग एक से दो चम्मच के जितना हम इसमें तेल डाल देंगे, या फिर आप तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें एक टाइट डो तैयार करना है। डो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखेंगे। और इस आटे को लगाने में मैंने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि सारी चीज़ों में ऑलरेडी मॉइस्चर था। तो ये देखिए, अगर आपको थोड़ी बहुत ज़रूरत लगती है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो ये टमाटर के पेस्ट और आलू से ही ये जो डो है वो तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर डो को थोड़ा सा टाइट ही रखा है। डो को अच्छे से मसल करके चिकना कर लीजिए और थोड़ा सा तेल लगा करके इसे अच्छे से चिकना कर लेना है। और तुरंत ही हम इसका नाश्ता बनाएंगे, इसे हम सेट होने के लिए नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो अगर ये रखा रहेगा तो थोड़ा सा गीला हो जाएगा। तो ये देखिए, एक बड़ी सी लोई मैंने ली है, इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसको गोल करेंगे और फिर से हम इसमें थोड़ा सूखा आटा लगाएंगे और इसके बाद हम इसे बेलेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा मोटा ही बेल करके तैयार करना है आपको इसे। तो ये देखिए, बेलन की सहायता से बस इसे मोटा मोटा सा बेल लेना है।
तो थिकनेस आप देख पा रहे होंगे कि मैंने इसे कितना थिक रखा है। तो पहले आपको इसे ऐसे ही गोल बेल लेना है। आप इसे अपनी पसंद के हिसाब से कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आज स्क्वायर पीस में इसे बनाने वाली हूँ। तो साइड से हम ये एजेज हैं उन्हें निकाल देंगे कट करके और इस तरह से ये हमें चौकोर सीट जैसी निकल आएगी। अब यहाँ पर इस तरह से पिज़्ज़ा कटर से हम इसके लगभग डेढ़ डेढ़ इंच की मोटी ऐसी स्ट्रिप्स कट करेंगे। ये देखिए, आप चाहें तो किसी गोल चीज़ से या ग्लास वगैरह से इसके गोल गोल पीसेज भी निकाल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो ट्रायंगल शेप में बनाएं। मैं आज इसे इस तरह की शेप में बना रही हूँ। तो ये देखिए, हमने सारे काट के रेडी कर लिए हैं। अब गैस पे हमने रखा है एक पैन और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम इसे करने वाले हैं शैलो फ्राई, तो ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और जैसे ही तेल मीडियम गर्म हो जाएगा हम इसमें ये डाल देंगे। तो एक बार में जितने आ जाते हैं आराम से उतने डाल दीजिए। यहाँ पर फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे और जब एक साइड से ये बढ़िया से गोल्डन कलर के हो जाएंगे तो हम इन्हें पलट देंगे। ये देखिए, इस तरह से मैंने इन्हें टर्न कर दिया और इन्हें अलटते पलटते हुए बढ़िया से क्रिस्प होने तक सेकना है। तो लगभग पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा एक बैच के फ्राई होने में। ये देखिए कितने बढ़िया कलर आ रहा है और आप देख सकते हैं, देखने से ही लग रहा होगा ये कितने क्रिस्प हैं। तो बस ये हमारा जो तैयार नाश्ता है उसे हम ऐसे टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए तेल में हम जो बाकी का बचा हुआ नाश्ता है वो भी फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने इसे सर्व किया है शेजवान चटनी के साथ। रेसिपी कैसी लगी फीडबैक में ज़रूर बताइएगा।